और Aaryaa News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ऋषभ चौहान। देखिए आज दिन भर की 10 बड़ी खबरें। सऊदी अरब में हज यात्रियों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। अब मरने वाले हज यात्रियों की संख्या 550 से बढ़कर 645 हो गई है। वहीं मरने वाले लोगों में 90 भारतीय भी हैं। हज के लिए मक्का गए इन भारतीयों की मौत की रिपोर्ट बीते तीन दिनों में दर्ज की गई है। पहले दिन सिर्फ छह भारतीयों की मौत हुई थी। मरने वाले हज यात्रियों की मौत पर अभी तक भारत सरकार के कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। पटना हाईकोर्ट ने बिहार में सरकारी नौकरी और उच्च शैक्षणिक संस्थाओं के दाखिले में आरक्षण बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत करने वाले बिहार आरक्षण कानून को समानता विरोधी बताकर रद्द कर दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महागठबंधन सरकार ने जाति आधारित सर्वेक्षण की रिपोर्ट के आधार पर ईबीसी, ओबीसी, दलित और आदिवासियों का आरक्षण बढ़ाकर पैंसठ परसेंट कर दिया था। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में दो स्थानों पर गौवंश के गर्दन कटे शव मिलने पर क्षेत्र में सनसनी फैल गई है। मामला बुधवार देर रात शाम का बताया जा रहा है। पिरडई के पास बैन गंगा नदी में 19 गौवंश के शव मिले हैं। वहीं धुमा क्षेत्र में लगभग 32 गौवंश की गर्दन कटी मिली है। सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंच गई है और जांच पड़ताल अब की जा रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका पर सुनवाई के बीच जांच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने एक बड़ा दावा किया है। ईडी ने पहली बार कोर्ट को बताया है कि कथित शराब घोटाले में इस्तेमाल नोटों की तस्वीर बरामद की गई है। कोर्ट को बताया गया है कि तस्वीर में दिख रहे नोटों का इस्तेमाल ही गोवा चुनाव में किया गया था। यूजीसी नेट परीक्षा में गड़बड़ी मिलने के बाद एनटीए ने एग्जाम रद्द कर दिया है। मामले की जांच सीबीआई को सौंप दी गई है। शिक्षा मंत्रालय ने बुधवार को ऐलान किया कि यूजीसी नेट का नए सिरे से आयोजन किया जाएगा। परीक्षा की शुचिता से समझौता होने का मामला सीबीआई को सौंपा जाएगा। शुरुआती जांच में पता चला है कि परीक्षा की पारदर्शिता के साथ समझौता किया गया है, इसलिए एनटीए ने परीक्षा रद्द करने का फैसला किया है। यूजीसी नेट परीक्षा रद्द किए जाने के बाद इस मामले पर अब राजनीति तेज हो गई है। समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने इस फैसले के बाद सरकार पर हमला बोला है। अखिलेश यादव ने परीक्षा रद्द किए जाने के बाद सोशल मीडिया एक्स पर अपने एक पोस्ट में कहा है और गड़बड़ी की खबर के बाद यूजीसी नीट की परीक्षा भी रद्द कर दी गई है। भाजपा के राज में पेपर माफिया एक के बाद एक हर एग्जाम में धांधली कर रहे हैं। देश के खिलाफ किसी की बड़ी साजिश भी हो सकती है। शिवसेना की अट्ठावनवीं स्थापना दिवस के मौके पर उद्धव ठाकरे ने एनडीए के साथ जाने की चर्चाओं पर पूर्ण विराम लगा दिया है। उद्धव गुट के एनडीए में शामिल होने की अटकलों पर उद्धव ठाकरे ने कहा है कि भाजपा वाले हमारे खिलाफ साजिश रच रहे हैं। साजिश के तहत भाजपा कह रही है कि शिवसेना फिर से एनडीए में जाएगी, इसमें कोई सच्चाई नहीं है।
तमिलनाडु के कल्लाकुरिची जिले में कथित तौर पर अवैध देशी शराब पीने से करीब 100 लोग बीमार पड़ गए। देखते ही देखते लोगों की मौत का सिलसिला भी शुरू हो गया। पहले पांच फिर दस मौतें की खबर आई। गुरुवार सुबह तक चौंतीस लोग जहरीली शराब की भेंट चढ़ गए थे। अभी 60 से ज्यादा लोग अस्पताल में भर्ती हैं और जिंदगी मौत से जूझ रहे हैं। टीम इंडिया 20 जून को बारबाडोस में अफगानिस्तान के खिलाफ अपने सुपर एट का पहला मैच खेलेगी। इस मैच के दौरान भारतीय बल्लेबाजों पर हर किसी की निगाहें रहेंगी, खासकर विराट कोहली पर। दरअसल भारत ने अभी तक लीग स्टेज के सभी मुकाबले अमेरिका में खेले थे, जहां पिच बल्लेबाजों के अनुरूप नहीं थे। ऐसे में आज भारतीय बल्लेबाज कुछ रन बनाकर कॉन्फिडेंस हासिल करना चाहेंगे। ऐसे में पूर्व हरफन मौला इरफान पठान ने दावा किया है कि सुपर एट में हमें विराट कोहली का असली रूप देखने को मिलेगा। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने देश की सेना पीएलए में व्यापार व्यापक भ्रष्टाचार पर बुरी तरह से भड़क उठे हैं। यनान शहर में चीनी सैनिकों के साथ मुलाकात में शी जिनपिंग ने कहा कि सेना में किसी भ्रष्ट व्यक्ति के लिए छिपने की कोई जगह नहीं होनी चाहिए। जिनपिंग ने यह भी कहा कि सेना चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के प्रति पूरी तरह से निष्ठा दिखाए। दिन भर की फिलहाल बड़ी खबरों में बस इतना ही। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में। जय हिंद।